जांग दोस्तों तो जो भी हम अपने एवाड वाली सिरी चला रहा है जिसमें आपको इवाड के बारे में बता रहेते उसमें सिरी से एंपरा वीडियो जिसमें हम Golden Globe Award के पढ़ेंगे Golden Globe Award तो सबसे पहले है बेसिक बात एक तो असान बात हम समझे कि एवाड दिये क्यों जाते हैं क्या होते हैं और एवाड दिये क्यों जाते हैं मैं पहले पेंट सेलेट कर लेता हूं और यह रहा एरेजर तो देखिए जेघे बात कि हैं अभाड मिलते हैं जब आप सबसे अच्छा करते हैं तो उस फिल्ड के सबसे अच्छे वाड मिलते हैं जैसे आप घर CPT इब णके कधिगे गलत करते तु है। तो आवार्ड होते हैं कि आप कुछ भी एक्स्ट्राइडनेरी करिए बाकी लेवल से हट करके जैसे आप डेली सुबह साथ से आठ बज़े तक ब्रस करते होंगे ना आते होंगे नहीं काम करी चारी बजी उटके पढ़ना सुरू कर दीचे तो घर वाले क्या करेंगे वार्ड क्या देंगे सब्सक्राइब किसी भी फिल्ड में अच्छा करने लेकिन जब सारी करनी के बारे में बात कि कि बीए फिल्म सिनेमा इन सब बैटोग्राफिक क्या होती है क्या लगता है कि जो मुवी बनती है आर sect मुझमाद дело कि और क्या वहता है वेब Kyoto की hidden सिरीज होती है कम आप कंप और क्या होता है सीडियाल होते हैं ये सारी छीजी होती है पर का है और उसको इसको भी छोड़ा करते हैं इसको डाकुमेंटरी होती है इन सब में जो सबसे बेश्च करता है उसको अवार्ड जाता है निस्टनल लेवल पर सबसे बड़ा भारत देश का जो सबसे बड़ा वाड़ है वो कौन सा है दादा साफ फॉल के वाड़ बट जब इंडिया पूरे नंबर पे आता है ग्र्मी एवाड ग्रैमी यह तो सुना वह लग रहा है अभी इंडिया के लोग को टीम एपिला एक ही बार में तीन नहीं मिला है दो पेशली बार के मिलेते हैं एक इस बार मिला है। ठीक से नमबर पर जो आता है जिसको बोलते है गोल्डें ग्लोब लूस्प और आपके सामने पेस है golden globe यह कुछ दिखने में आसा ही लगता है golden globe award ठीक है यह golden globe का मतलब क्या दर गोस्ते गोल्डन वे सोने का globe means अपना जो अर्थ जैसा ठोकिंटा है वो पूछेगा कि Golden Globe Award जो इस बार हुए है वो किस नंबर के है ठीक है यहां फसाता है ठीक है अब इसके बाद आप देखे Golden Globe Award में ठीक है तो आप देखे किस फिल्ड में दिया जाता है तो सिनेमेटोग्राफी के लिए दिया जाता है तो फिल्ड है ओसकर वाड कॉंशिकंट्टी देती है ग्रेमी वाड कॉंशिकंट्री देती है United व्युवस्ता खुर्सी पंखा मेच अब जैसे कोई अवाट सो होगा खुर्सी पंखा मेच किसको नोटेशन है ना पानी कुन पिलाएगा चाय पानी नास्ता सब को रहेगा यह सब अच्छा पीएज देखती है यह आसकर और गैमी के बाद तीसरे नंबर का है सबसे जागा गुल्डेन किसको मिला है यह पूछ सकता है लौला लैंड लौला लैंड इसे मिला है 2016 में सेवन सेवन गोल्डेन ग्लोब एवार्ड ठीक है इसके पाद इससे जो पहले 2022 का जो 79 यह कब सुरू किया गया थे इनकी हिस्ट्री के बारे में कुछ बेसिकली जाल लिजे तो यह सुरू किया गया थे 1943 में यह एच एफ पीए तो पहले पढ़े है एच एफ पीए का गठन किया गया था 1944 में यह डिश्ट एवाड बटे थे तो अब माले जै कि इस साल का तो 44 की मूवी के लिए नहीं 43 की मूवी के लिए बाटा गया था ठीक है इस एट क्लियर ओके आगे चलते है चीक है तो 79 नमबर का जो गोल्डेंग लोब एवार्ड है कि किस बेस्ट मोशन फिल्म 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 जो होती है बेसिकली पिक्चर्स को एड़ करके उसको मोशन म अगे बनाई जाती है इसको बेस्ट मोशन फिल्म बोलते है जो की मिला थे देपावर अफ डॉट और इसके जो हीरो थे इनका नाम है बेस्त टेटर का जिसको एवाड मिला है वह है विल स्मित माइज में यह वो निकोल किड्मैन इनका नाम आप भूलीए गानी इक बार रि कैंटो के लिए कभी कभी गोता है कि पिछला एक साल पूरा ना फूच देता है ऐसा दो तीम बार हुआ है इस लिए इस चीज को एक बार रिवाइस करना देता हूं ठीक है अब एक्टीत गोल्डर वार्ड चर्चा में क्यों है सबसे में चीज तो यह वह ना कि अखिर इस चर सोग किसको दिया गया है अगाताते है आर आर मुई का उगाना है सोचिए तो बेस्ट ओरिजिनल सौंग का अवार्ड गया है यह फोटो पैचान रहूंगे नाटू नाटू के लिए ठीक है और बेस्ट स्क्रीन पर देखी यह पेपर की कटिंग्स मैंने लाया है यह इतिहास अच्छा इन लोगों ने इतिहास वे दिया भारत के लिए बहुत गर्व की बात है नाटू नाटू गानाओं को और इसके साथ साथ यह ऑसकर के लिए भी नॉमिनेट है ऑसकर अभी अभी मतलब डिक्लेयर नहीं किये गया है 12 मार्च को साथ डिक्लेयर होने वाले है तो उस स्थे पहले के अधिक हमने 18 गोडय को कि चर्चा में था ना-वनाटू बेश्ट्ट उरिजिनल सॉंग का इवार मिला आ яр और किसे मिला है नाटू नाटू को इसके जो म्यूजिक के डारेक्टर है उनका नाम है एम एम किरवानी और जो इसके डारेक्टर है उनका नाम क्या है Uh、 S.H.R.A. Moli आप तो अच्छे जानता होंगे Best Motion Picture इसको एधर टिक लगा लिए Best Motion Picture का आवर्ट किसको मिला है Steven Spills बग को Sorry Best Motion Picture का आवर्ट नहीं Best Motion Picture का आवर्ट मिला है The Faible Man को और इसके जो डारेक्टर है Steven Spills बग उनको Best Director का आवर्ट मिला है तो मूवी कौन से है? दफ फैबल मैन देख लीजे दफ फैबल मैन अब यह जिए इस लिए खास है क्योंकि यह जो कहानी है श्टीवन स्फिल्सबक के बच्वन की कहानी से लेटेड है क्या हुआ था कि जब श्टीवन छोटे थे तो इनके ममी पापा का तलाक हो गया था आप तो इंडिया में रहते हो आप जानते होगे जब ममी पापा में कभी ऐसा कुछ होता है तो बच्चों पर ब लब लेटर पढ़नें क्या होता है कि एक लाइन पढ़ा मजा गया दूसरा पढ़ा और मजा गया तीसरा पढ़ा और मजा गया तो जैसे से पढ़ते जाएंगे ना वैसे आपको इक एक दिल कुछ चूता जाएगा ठीक है मतलब मैं से पास्नली इंस्पार हूँ अच्छा एकका हुआ बस्ट एक्टर और सबेस्ट ऐक्टर है वुट है तो यह भी भी सैक्टर करने पर ने असटीन पट्लर है ने quantum असरीत बट्लत सबछकेता हुए एव चो PowerPoint आश्ट के लिए वह किसे से कि लिए उसके माद जो ऑपपह तो थोड़ी कटी हुई लग रही है थीक है थोड़ी सी दूदली को दिकत नहीं तो गोल्डेन ग्लूब एवार्ड का जो बेस्ट एक्ट्रस का वाड मिला है के ब्लैंचेट किस मुवी के मिलें लिए मिला है टार ठीक है इसके बाद देखिए बेस्ट म्यूजिकल कॉमेडी म्यूजिकल या कॉमेडी एक्ट्रस जो मिला है वो मिला है मिशेल यो अब बताता हूँ यह इतना खास क्योंकि इन्हें भी आसकर के लिए नॉमिनेट किया जा चुका है और यह सिर्फ अपने कंट्री की नहीं पू क्योंकि यह एक लोती ऐसी है जिनका पहली बर नॉमिनेशन हुआ है ऑसकर के लिए ठीक है इनका नाम क्या है मिशेल यो किसके लिए मिला है फॉर एवरी थिंग एवरी वियर एक फॉन्स ठीक है अभी मैं सब रिवाइस करा दूँगा इसके बाद बेस्ट डिरेटर का अव फाइव ग्रमी एवर्ड सॉरी फाइव गोल्डेन ग्लोब एवर्ड बेस्ट टेलिवीजन सीरीज का मिला हाउस आप दर ड्रैगन इसका तो आप यूटूब पर चाहर रहता है बड़ा सा ड्रैगन है वो जो आग निकलता हो लड़की है यह आप लोगों ने देखा होगा अशचि nude नो style टाहिए पाइणी सबसे अलग होता ठीक हेगा की अलग होना समसे गलत हो नहीं न होता सबसे अलग होना यह स्वर मनाता हँ इस पर उसमें कुछ निकर सकते तो इसमें कृसरा अलग होता है वह कैसे अपनी लाइफ को आगे बढ़ाता है ठीक है तो अभी तो यह खतम हो गया मैं आपको एक बार उसका रिविजन करा देता हूं तो सबसे पहले देखें कि इस बार 2023 में 18th Golden Award मिला किस मुवी को मिला The Fable Man उसके डारेक्टर कौन है स्टीवन स्पिल्सवर्ग ठीक है किस एक्टर को मिला एल्विस मुवी के लिए किस एक्टर को मिला ऑस्टीन बटलर जहां के आप बैठे रहते हैं तो जब आपको कुछ चीजें याद कर नहीं हो कुछ पढ़ने के विव से देखते हो तो उसको एक बार बोल दिया करो ठीक है ऑस्टीन बटलर को मिला ठीक है किस किस हिरोईन को मिला ठीक है तो देखो एक्टर में ऑस्टीन बटलर को मिला और जो हिरोईन में मिला वो किसको मिला अब उसको दिमान में रख सोचो प्रेशर डालो टार मुवी के लिए मिला है ठीक है टार मुवी के लिए किस हिरोईन को म इंडियन सॉंग को इस बार का गोल्डेन ग्लोब अवार्ड मिला है तो नाटू नाटू को और वह आसकर अवार्ड के लिए नॉमिनेट है एक ही बन पूरा रिविजन हो गया किस फ़स्ट इंडियन सिंगर को गोल्डेन अवार्ड मिला था फोटो तो पहचानी रहोंगे ना यह है ए आर रह्मान साहब जो भी इंडिया के लिए वार्ड है उसे इज़्जद देना वह आपके देश का नाम उचा करता है ठीक है किस सन में मिला था 2009 में कुछ यहाद आ रहा है किस सॉंग के लिए मिला था जै हो किस मूवी के लिए मिला था इसलम डॉग राइटिंगर बड़ोगी यार स्लम डॉग स्लम डॉग मिलेनेयर ठीक है और आज के क्वेश्चन मैं क्वेश्चन आपको देता हूं विच अवार्ड आज को सिन आप कमेंट बॉक्स में जरू दीजिगा पिछला जो मैंने कोश्चन पूछा था कि रियासी जीला किस यूनियन टेरिट्री में पाया जाता है उसका आंसर में बता देता हूं आज आपका क्वेश्चन है विच अवार्ड आज किस अवार्ड को एकेडमिक अवार्ड करते हैं यह मैंने वीडियो के सुरूम बता रखा है हिंट भी दे दिया आप अपना इसको कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं ठीक है ओके थैंक यू